So hello friends, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो हम लोग देखेंगे कि MS Word का यूज करके हम लोग MCQs क्वेश्चन को कैसे जनरेट करेंगे और साथ में उसका आंसर हम लोग कैसे लिखेंगे, हिंदी मीडियम में हो या इंग्लिश मीडियम में हो। तो जैसे सबसे पहले हमने एक फिजिक्स का एमसीक्यू बना रखा है, उसको हम ओपन करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने एक फिजिक्स का एमसीक्यू बनाया है। तो ये किस तरह से हमने, आप इसको देख सकते हैं। इसमें आपको क्या दिखेगा, सब्जेक्ट यहाँ पे विद्युत आवेश तथा विद्युत क्षेत्र क्लास ट्वेल्थ भौतिकी यानी फिजिक्स का है, बीएसई पटना ट्वेल्थ क्लास के लिए बिहार बोर्ड। और कितने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमने ऐड किए हैं, थर्टी बहुविकल्पीय प्रश्न है, MCQs है। देखिए प्रश्न फर्स्ट है, विद्युत आवेश का मात्रक क्या होता है। यहाँ पे ऐसे करके सारी चीज़ें हमने ऐड किया हुआ है ऑप्शन के साथ। तो इस तरह का हम लोग पीडीएफ कैसे जनरेट करेंगे MS Word का यूज करके और क्वेश्चन हम लोग कहाँ से लाएंगे, उन सारी चीज़ों को हम लोग देखेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, आपका MS Word open कर लेना है। तो हमने यहाँ पे MS Word open कर लिया है। अब MS Word open करने के बाद आपको इसका लेआउट सेट करना है। तो लेआउट सेट करने के लिए यहाँ पे लेआउट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे मार्जिन पे क्लिक करेंगे। मार्जिन पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, इस नैरो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही नैरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ये जो देखिए यहाँ पे शिफ्ट हो गया। साथ में इसका हमको बॉर्डर लगाना है, तो बॉर्डर के लिए डिजाइन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे पेज बॉर्डर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। पेज बॉर्डर वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बॉक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो ये विड्थ दिख रहा है, ये विड्थ, इस विड्थ को आप जितना चाहें उतना रख सकते हैं। जैसे मैंने थ्री पी टी रखा हुआ है, तो यहाँ पे ओके पे अप्लाई कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे बॉर्डर लग चुका है। अगर पेज का कलर चेंज करना है तो पेज कलर पे जाएंगे और यहाँ से कोई भी कलर चूज कर लेंगे, जो कलर आपको पसंद आ रहा है। जैसे मान लीजिए मैंने येलो कलर चूज कर लिया। अब हमें क्या करना है, इसमें क्वेश्चन आंसर्स को ऐड करना है। तो क्वेश्चन आंसर को ऐड कैसे करेंगे उसको हम लोग समझते हैं। देखिए एक साइट है यहाँ पे, जिस साइट का नाम है नोट्स स्ट्रीट। यहाँ पे हम इसको फिर से सर्च करते हैं कैसे आता है। जैसे हमने twelfth class physics chapter four M Q लिखा है, तो यहाँ पे ये देखिए अभी ओप-, साइट ओपन होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए दो साइट, एक है हाई टारगेट और एक आपका ये वाला साइट, दोनों साइट सिमिलर साइट है। तो इन दोनों में से किसी एक पे भी, यहाँ पे नोट्स स्ट्रीट वाला साइट है और हाई टारगेट वाला, इस पे ज़्यादातर फिर ट्वेल्थ के टेंथ के वन टू ट्वेल्थ के क्वेश्चन मिल जाते हैं ऑब्जेक्टिव, जो एग्जाम लेवल से इंपॉर्टेंट है। तो हमको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने नया पेज ओपन होगा। थोड़ा सा वेट करेंगे तो देखिए हाई टारगेट क्लास ट्वेल्थ का देखिए यहाँ पे लोगो है। देखिए यहाँ पे class twelfth physics MCQ in Hindi chapter four है, गतिमान आवेश और चुंबकत्व नाम है चैप्टर का, फोर्थ नंबर चैप्टर है ये।
तो और नीचे आएंगे, नीचे आएंगे इसमें, अब नीचे आएंगे तो आप देखते जाएंगे कि इसमें क्वेश्चन देखिए यहाँ पे दिख रहा है, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट वेग के समरूप चुंबकीय क्षेत्र बी के समानांतर चलता है तो इलेक्ट्रॉन द्वारा अनुभव किया गया महत्तम बल कितना होगा। एक वोल्टमीटर का प्रतिरोध जी ओम है तथा परास वी वोल्ट है। इसकी परास को बढ़ाकर एन वी करने हेतु श्रेणी क्रम में आवश्यक प्रति, ये जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है ट्वेल्थ में क्लास में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो लोग ऐड करेंगे किसमें, MS Word में। तो वर्ड में कैसे ऐड करेंगे, चलिए हम कि एक क्वेश्चन हमको इसको ऐड करना है, तो यहाँ पर क्लिक किए रहेंगे और इसको हम लोग क्या करेंगे, कॉपी करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम लोग इसको क्या करते हैं, यहाँ से लेते हैं और कंट्रोल सी दबा के यहाँ से कॉपी करेंगे। कीबोर्ड में कंट्रोल सी प्रेस करेंगे तो ये कॉपी हो जाएगा। अब वर्ड में आएंगे और वर्ड में आके यहाँ पे कंट्रोल भी कर देंगे, कंट्रोल भी। तो जैसे ही कंट्रोल भी करेंगे यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे और देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन जनरेट हो गया। अभी देखिए इसके पीछे जो है ये वाइट वाइट दिख रहा है, तो इस वाइट को कैसे हटाएंगे, पहले हम लोग क्या कर लेते हैं ना, पेज कलर को वाइट ही रखते हैं। इसको हम बताते हैं कैसे हटेगा। पेज कलर को हमने वाइट ही रख दिया। अब देखिए ऐसा दिख रहा है। आप पहला क्वेश्चन यहाँ पे ऐड हो गया, यहाँ पे सीरीज सीरीज यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। फिर इंटर प्रेस करेंगे और हमको सेकंड क्वेश्चन ऐड करना है। चलिए हम आपको फाइव क्वेश्चन बना के बताते हैं। सेकंड क्वेश्चन ऐड करना है, मान लीजिए सेकंड क्वेश्चन जो आपको इसमें अच्छा दिखे, जो भी क्वेश्चन आपको इसमें अच्छा दिखे, जैसे मान लीजिए त्वरित आवेश उत्पन्न करती है, तो इसमें हम लोग क्लिक करेंगे और इस पर फिर यहाँ पे कंट्रोल सी प्रेस करेंगे। कंट्रोल सी हमने प्रेस कर दिया और यहाँ पे लाके फिर कंट्रोल भी कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्वेश्चन का नंबर ही आप चेक चेंज कर दीजिए, तो ये दो नंबर क्वेश्चन हो गया। देखिए इस तरह से यहाँ पे जनरेट होते जा रहा है। तो हम आपको फाइव क्वेश्चन बना के दिखा देते हैं कैसे करना है। आप एक साथ भी चाहें तो आप इसमें कॉपी कर सकते हैं। जैसे हम फाइव से यहाँ पे आ रहे हैं, नीचे नीचे आते जाते हैं, नीचे आ रहे हैं। चलिए फाइव से हम लोग एट तक कॉपी कर लिए यहाँ से एट तक, और यहाँ से कंट्रोल सी दबाएंगे तो ये पूरा कॉपी हो गया है। कंट्रोल सी दबाने के बाद यहाँ पे हम क्या कर देंगे, कंट्रोल भी प्रेस करेंगे। तो कंट्रोल भी प्रेस करने के बाद देखिए ये जनरेट हो गया। ये शो आंसर वाला ऑप्शन हटा देना है, जहाँ पे भी शो आंसर है इस पर बैक स्पेस दाब देंगे तो एक हट जाएगा। जहाँ पे भी शो आंसर का ऑप्शन होगा वो हट जाएगा। तो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, इसमें क्वेश्चन को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे ओम था, सॉरी, यहाँ पे बैक कर देंगे, ओम आपका आ गया। तो यहाँ से देख, इस तरह से देखिए हम लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन को जनरेट कर सकते हैं। अब आप इसमें ऐसे क्वेश्चन ऐड कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि किसी साइट से पूरा ही आप कॉपी कर लीजिए, आप खुद से भी क्वेश्चन इसमें ऐड कर सकते हैं, जो भी क्वेश्चन आपको आपके लेवल से आपको लगे। यहाँ पे नंबरिंग आप चेंज कर लीजिए, थ्री हो गया, ये जो फोर हो गया, ये फाइव हो गया और ये सिक्स हो गया। तो इसमें हमने सिक्स क्वेश्चन ऐड कर दिया है। अब हमें क्या चाहिए, आंसर भी चाहिए इसमें। तो आंसर को भी क्या कर सकते हैं आप, यहाँ पे प्रेस कर कीजिए और यहाँ पे आंसर्स के लिए क्या कर देंगे हम लोग, यहाँ पे आंसर्स टाइप करेंगे। आंसर्स हमको चाहिए तो आंसर्स यहाँ पे टाइप कर दिया हमने। इसका थोड़ा सा साइज हम लोग इंक्रीज कर लेंगे और बोल्ड कर देंगे। तो यहाँ पे साइज इंक्रीज ऐसे होता है। बोल्ड करने के लिए बी पे प्रेस करेंगे और कलर चेंज करने के लिए यहाँ पे इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे हमको कलर इसका रेड रखना है तो रेड पे क्लिक कर देंगे। साइज थोड़ा छोटा दिख रहा है और थोड़ा बढ़ा देंगे। चलिए ये हो गया। अब हमको क्या करना है, यहाँ पे वन का आंसर लिखना है, टू का आंसर लिखना है, थ्री का आंसर लिखना है। यहाँ पे इंटर प्रेस करते जाएंगे। फोर का आंसर लिखना है और फाइव का आंसर लिखना है और किसका आंसर लिखना है हमको, सिक्स का आंसर लिखना है। अब जो भी आंसर होगा ए का, जैसे हम यहाँ पे ब्रैकेट बना देते हैं, तो यहाँ पे ब्रैकेट बना दिया। मान लीजिए कि ए जो क्वेश्चन है उसका आंसर ऑप्शन नंबर बी है, तो ऑप्शन नंबर बी इसमें ऐड कर देंगे। मान लीजिए आपका बी जो क्वेश्चन है उसका आंसर मान लेते हैं कि दो नंबर क्वेश्चन का आंसर मान लेते हैं कि सी है, तो यहाँ पे सी ऐड कर देंगे। इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, आंसर्स को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू आपका जो भी ऑप्शन होगा उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे ऑप्शंस को ऐड कर देंगे। अब रही बात की इसको पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट करेंगे, इसमें साथ ही आप टॉपिक भी लगा सकते हैं, कौन सा टॉपिक से ये क्वेश्चन है। जैसे मान लीजिए सेवन नंबर चैप्टर से वहीं पे चले जाएंगे, साइट था, इस साइट पे आपको लिखा हुआ रहेगा, देख लेते हैं हम। देखिए यहाँ पे जो है गतिमान, ये चुंबकीय चुंबकत्व, गतिमान आवेश और चुंबकत्व, इसको क्लिक कर, इसको सेलेक्ट करके कंट्रोल सी करेंगे और यहाँ पे लाके सबसे ऊपर में हम यहाँ पे लाके कंट्रोल भी कर देंगे, तो ये पेस्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए यहाँ पे आ गया। और इसका हम लोग साइज और कलर भी चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए साइज आपको क्या करना है, छोटा करना है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, साइज छोटा हो जाएगा। इसको बीच में रखना है तो अलाइनमेंट पे जाएंगे, यहाँ पे क्लिक कर देंगे, ये अलाइनमेंट आपका सेट हो गया। इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हैं, जैसे हम यहाँ से कलर इसका चेंज कर देते हैं, यहाँ पे ग्रीन रख देते हैं, तो देखिए यहाँ पे कलर भी इसका चेंज हो चुका है। तो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, पीडीएफ जनरेट कर सकते हैं। अब हमें क्या करना है, इसको इसको पीडीएफ फॉर्म में कन्वर्ट करना है, क्योंकि ये तो सिर्फ किस में दिख रहा है आपका, आ, ये सिर्फ वर्ड में दिख रहा है, तो पीडीएफ में कैसे जनरेट करेंगे, तो उसके लिए आपको यहाँ पे फाइल वाले ऑप्शन पे जाना है और उसके बाद फाइल वाले ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ पे एक्सपोर्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्रिएट पीडीएफ पे क्लिक करेंगे। अब थोड़ा सा वेट लगेगा यहाँ पे।
क्रिएट पीडीएफ पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा टाइम लगेगा, देखिए उसके बाद ये ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको जहाँ भी इसको सेव करना है, जैसे मान लीजिए हमको डेस्कटॉप पे सेव करना है, डेस्कटॉप पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए सेव टाइप आपका पीडीएफ आ चुका है और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, पब्लिश पे क्लिक कर देंगे। तो पब्लिश पे जैसे ही क्लिक करेंगे ये पीडीएफ आपका सेव हो चुका होगा। हम दिखा देते हैं पीडीएफ कहाँ सेव हुआ है, थोड़ा सा हम लोग वेट करेंगे तो पीडीएफ आपका क्या होगा, जनरेट हो चुका होगा। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इसका पीडीएफ जनरेट कर सकते हैं। इसमें रही बात कि कलर हम लोग कैसे चेंज करेंगे तो वो भी सिखा देते हैं हम। यहाँ पे देखिए, हाँ यहाँ पे गतिमान आवेश और चुंबकत्व, यहाँ पे पीडीएफ जनरेट हो चुका है। यहाँ पे डबल क्लिक कर देंगे तो ये पीडीएफ आपका ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा वेट लगेगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको, और ये पीडीएफ आपका ओपन हो जाएगा। देखिए गतिमान आवेश और चुंबकत्व, तो यहाँ पे ये पीडीएफ जनरेट हो गया है। देखिए यहाँ पे ये पीडीएफ कम्प्लीटली जनरेट हो चुका है। यहाँ पे देखिए आपका फर्स्ट क्वेश्चन दिख रहा है, सेकंड क्वेश्चन दिख रहा है, third question, fourth question, fifth question, six question. यहाँ पे आंसर के लिए हमने one two three four five six add किया था, इसमें ऑप्शन हमने ऐड नहीं किया था। तो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, पीडीएफ को जनरेट कर सकते हैं। अब रही बात कि अगर इसको आपको, इसका आपको कलर चेंज करना है तो कहीं भी चीज़ों से हम लोग कलर चेंज कर सकते हैं, बट उसके लिए आपको ध्यान देना है। हम डिज़ाइन पे जाएंगे, कैसे कलर चेंज करना है उसको थोड़ा अच्छे से समझ लेना है। यहाँ पे पेज कलर पे जाएंगे और मान लीजिए पेज कलर हमको क्या रखना है कि कोई और कलर रख देना है। जैसे मान लेते हैं कि हमको येलो ही रख देना है, तो हम, हमने येलो पे क्लिक कर दिया। अब देखिए यहाँ पे येलो पे क्लिक करने के बाद ये सारे जो दिख रहे हैं इसमें वाइट वाला भी ऑप्शन है। तो आपको करना क्या है कि इस वाले ऑप्शन इसको सेलेक्ट कर लेना है, पूरे कंट्रोल ए कर देना है, कंट्रोल ए, और यहाँ पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए पेस्ट का ऑप्शन दिखेगा, फिर यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन, फिर यहाँ पे थर्ड वाला ऑप्शन। कीप टेक्स्ट ओनली पे आपको क्लिक करना है। तो कीप टेक्स्ट ओनली पे, सॉरी ये तो आपका फर्स्ट वाला आ गया, सॉरी इसको बैक करेंगे। हाँ जैसे मान लीजिए हमको क्या करना है, इसका, इसका जो है इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे और इसका हमको क्या करना है, कलर चेंज करना है। तो यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, इसमें राइट क्लिक करेंगे, सॉरी, और यहाँ पे इस वाले ए वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ये थोड़ा सा नहीं आ रहा है, अच्छा इसको कंट्रोल एक्स कर लेते हैं। इसको क्या करना है, आपको कंट्रोल एक्स कर लेना है और यहाँ पे जाना है, फिर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक में यहाँ पे आपको देखिए ऑप्शंस दिखेंगे, पिक्चर्स है, यहाँ पे आपको एक ए का ऑप्शन दिखेगा कीप टेक्स्ट ओनली, इस पे आपको क्लिक कर देना है। देखिए कीप टेक्स्ट ओनली करेंगे तो सिर्फ आपका देखिए ये क्या आया, जो टेक्स्ट था वही आया, इसके पीछे का बैकग्राउंड नहीं आया। उसी तरह देखिए हम लोग इसको भी चेंज कर लेंगे, इसको हम पूरा सेलेक्ट कर लेंगे, पूरा सेलेक्ट हमने कर लिया।
और यहाँ पे कंट्रोल एक्स पे क्लिक करेंगे। कंट्रोल एक्स से क्लिक करेंगे तो ये हट जाएगा। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक के बाद आपको यहाँ पे ये जो पेस्ट का ऑप्शन है इसमें सबसे लास्ट वाला ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो लास्ट वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। थोड़ा सा वेट टाइम लगेगा। देखिए यहाँ पे सारे में किसी के पीछे आप देखिए वाइट कलर नहीं दिख रहा है, ये सब क्या आ गया, अपने कलर्स में आ गए हैं। उसी तरह देखिए यहाँ पे इसको भी हम लोग चेंज कर सकते हैं, इसको पूरा सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे कंट्रोल एक्स प्रेस कर लेंगे। कंट्रोल एक्स के बाद हम लोग क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे पेस्ट ऑप्शन में कीप टेक्स्ट ओनली पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए जितने भी क्वेश्चंस है उसमें किसी में भी पीछे का बैकग्राउंड वाइट नहीं रहा। देखिए सब आ, क्या हो गए आपके येलो कलर में आ ही गए। तो इस तरह से आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। जैसे हमने बताया था फाइल से जाके फाइल में जाएंगे और अगर इसका पीडीएफ बनाना है तो एक्सपोर्ट पे जाएंगे। एक्सपोर्ट पे जाके यहाँ पे क्रिएट पीडीएफ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसका भी पीडीएफ हम लोग जनरेट कर सकते हैं। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। So thanks for watching my video and keep supporting and subscribe my YouTube channel.